फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं new video. 30 feet by 26 feet 6 inch. इस तरफ देख सकते हैं 30 फीट 3 इंच और इस तरफ 26 फीट 6 इंच का house plan. तो यहीं पे आपको क्या-क्या मिलने वाला है डिटेल शेयर करेंगे। एक्चुअली ये साउथ फेसिंग house plan है। साउथ फेसिंग नॉर्थ इस तरफ आ जाएगा, ईस्ट इस तरफ आ जाएगा और वेस्ट इस तरफ आ जाएगा। ठीक है, तो यहीं पे सारे वॉल 10 इंच का प्रोवाइड किया गया है। एक्चुअली जिसका अगर लोड बेयरिंग वॉल बनाना है, कॉलम प्रोवाइड नहीं किया करना है, उसको वो यूज़ कर सकते हैं। और अगर किसी का अगर कॉलम स्ट्रक्चर बनाना है तो अंदर साइड का जो वॉल है 5 इंच आप रख सकते हैं। ठीक है, दोनों प्रोविज़न यहीं पे रखा गया है। तो 5 इंच रखने से आपका जो रूम का साइज और, और जो अंदर का जो डाइनिंग हॉल किचन वगैरह है इसमें साइज़ थोड़ा बढ़ेगा। देखिए इस तरफ हमने विंडो प्रोवाइड कर दिया है। एक्चुअली ये ओपन, अ, प्लॉट में डिज़ाइन किया, हमको चारों तरफ विंडो छोड़ने का प्रोविज़न है यहीं पे, तो इसलिए बाहर तरफ विंडो हमने चारों तरफ प्रोवाइड किया ताकि वेंटिलेशन अच्छा तरीके से हो सके। देख सकते हैं इस तरफ आ जाएगा, इस, इस तरफ यहीं पे वेंटिलेशन आ जाएगा। तो यहीं पे आपको दो बेडरूम, एक किचन, एक टॉयलेट और एक बड़ा सा डाइनिंग हॉल, साथ में स्टेयर आपको देखने को मिल जाएगा। तो मेन डोर यहीं पे स्टार्ट हो रहा है, यहीं पे मेन डोर है। उसके बाद यहीं पे आप हॉल पे आएंगे। तो हॉल का, हॉल में देखिए इस तरफ में 3 फ्लाइट में हमने डिज़ाइन किया स्टेयर को, देख सकते हैं। तो 3 फीट विड्थ रखा है एक एक स्टेयर का। तो ये हॉल का साइज आपको मिल जाएगा इस तरफ 16 फीट और इस डायरेक्शन में 15 फीट 10 इंच। ओके, देन यहीं पे एक बेडरूम आपको मिल जाएगा इस तरफ। तो एक बेडरूम का साइज 12 फीट बाई इस डायरेक्शन में 10 फीट, 10 बाई 12 का एक बेडरूम और एक बेडरूम इस तरफ आ जाएगा। इस बेडरूम का साइज दोस्तों इस तरफ 12 फीट, ये बड़ा बेडरूम है, मास्टर बेडरूम यूज़ कर सकते हैं, बाई 14 फीट, 12 बाई 14 का बेडरूम यहीं पे प्रोवाइड किया। और इस तरफ आ जाएगा किचन, यहीं पे किचन, किचन का साइज 8 फीट बाई 8 फीट आपको मिलने वाला है।
ठीक है। और यहीं पे आ जाएगा लेटरिन कम बाथ, कॉमन टॉयलेट। तो उस टॉयलेट का साइज़ थोड़ा बड़ा रखा है यहीं पे, seven feet by eight feet का टॉयलेट का साइज़ रखा है। तो आप चाहो तो इसको छोटा कर सकते हैं और एक चेंजेस यहीं पे कर सकते हैं आप, टॉयलेट के इस तरफ और किचन को इस तरफ भी प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। यहीं पे नंबर ऑफ कॉलम का अगर बात करें तो one two three four five six seven eight nine ten eleven, eleven numbers column यहीं पे ज़रूरत रहेगा इस बिल्डिंग को कंस्ट्रक्शन करने के लिए। तो यहीं पे दोनों प्रोविज़न हम, हमने पहले ही बताया रखा है। एक लोड बियरिंग कैपस वॉल के लिए आप बना सकते हैं, जिधर आपको मिट्टी हार्ड होगा, सीपेज नहीं होगा, साइड में कोई पॉइंट वगैरह नहीं रहेगा, तो अच्छा मिट्टी के लिए आप लोड बियरिंग वॉल भी बना सकते हैं। कुछ भी कॉलम आपका ज़रूरत नहीं रहेगा, तो दो मंजिल घर आप आराम से कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अगर किसी का अगर कॉलम स्ट्रक्चर देके करना है तो इस तरफ का डिज़ाइन आप कर सकते हैं। अंदर में फाइव इंच का वॉल प्रोवाइड कर दीजिए तो अंदर में जो एरिया है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ख़त्म करते हैं वीडियो के यहीं पे। Thank you for watching.